स्टूडेंट्स, आज मैं आपको mensuration चैप्टर से Class VIII NCERT की बुक है ये 11.3 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 9 बता रही हूँ। इससे पहले वाले क्वेश्चन मैं ऑलरेडी सॉल्व कर चुकी हूँ। देखो क्वेश्चन में क्या दिया है, a road roller take 750 complete revolution to move once over to level a road. Find the area of the road if the diameter of road roller is 84 centimeter and length is 1 meter. यहाँ पे ये चीज़ बहुत ही क्लियर समझ लो, ये इसकी हाइट है, जो लेंथ बोल रखा है ये हाइट है, ठीक है। और ये क्या हो गया तुम्हारा, ये तुम्हारा डायमीटर दे रखा, तो इसे हमें चेंज, ये सेंटीमीटर में और ये मीटर में, तो इसे भी हमें क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। देखो अब कैसे करेंगे इसे हम। तो पहले मैंने ये डायग्राम बना दिया है, ये रहा इसका, ये पूरा का पूरा क्या दे रखा है, डायमीटर दे रखा है 84 सेंटीमीटर, है ना। और ये हाइट है 1 मीटर, उसने लेंथ लिख रखा है, हाइट है, तो हाइट की जगह तो मैंने लिख दिया 1 मीटर। डायमीटर कितना दे रखा है 84, रेडियस कितना हो जाएगा 84 डिवाइडेड बाई 2, तो ये टू फोर जाए टू टू जाए फोर, ये क्या आया सेंटीमीटर में। हमें किस में चाहिए, हमें रेडियस चाहिए मीटर में, क्योंकि हमारी हाइट किसमें मीटर में, तो 42/100 ये हो गया मीटर, ठीक है। अब एरिया ऑफ द रोड निकालेंगे तो एरिया ऑफ द रोड होगा, इसमें जो इसने दे रखा है कंप्लीट रिवॉल्यूशन कितना दे रखा है 750, तो पहले हम लिखेंगे 750 इंटू सी एस ए लिख दो, C S A of cylinder, ठीक है, क्योंकि रोड क्या है हमारे सिलेंड्रिकल, वो जो रोड रोलर है वो कैसा सिलेंड्रिकल, तो ये हो गया 750 इंटू ये होगा टू पाई आर एच, ठीक। तो 750 into two into twenty two upon seven और आर हमारा हो गया फोर्टी टू अपॉन हंड्रेड, क्योंकि हमने मीटर में चेंज कर दिया, और एच हमारा कितना है 1 मीटर, ठीक है। अब देखो सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, ये कट गया, और 2 से इसको काट दो तो ये 50 हो गया, 2 से इसको काटो टू इलेवन जा और टू ट्वेंटी फाइव हो गया। ये 25 से हम इसको काट सकते हैं, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव और ये हो गया 30। अब हमारे पास क्या बचा, thirty into eleven into six into one, तो मैं इसको कर देती हूँ thirty into eleven into six हो गया सिक्सटी सिक्स, और जीरो थ्री सिक्स जा एटीन और थ्री सिक्स जा एटीन और वन हो गया नाइनटीन, ठीक है। ये हो जाएगा हमारे किसमें, मीटर स्क्वायर। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही please please like share subscribe जरूर करें, फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।